केवाई छे क्या क्रूशी प्रधान देश चे इटला माटे आदेश नो बविश्य नो आधार आदेश ना वर्तमान नो पना आधार वर्साद पर छे परंतु कोईक चीन्त के आमाननों आधार फेरफार करीने इम सुन्दर ताती समझाविए के बारत एक रूशी प्रधान देश तो छेज परंतु बारत रूशी प्रधान देश छे अग्या रूशियों अवतर्या अने रूशियों नी कुरुपावनों वर्साद निरंतर वरस्तोरोयो आज ती 5000 वर्स पेला श्रीमत भागवतमा महरशी वेद व्यास जी लख्यू अहो अमिशाम किमकारी शोबनम आ भारत देश एके वो पवित्र देश चे एनी गुण गाता एमने लख्यू के आ भारत देश मा जन्म लेवा माटे देवताव पन जंखे चे आगल समझाविऊं के देवताव एम प्रार्तना करे चे के क्षणा यूशाम हे भगवान तमे आ देवलोक मा अमर राख्या चे उँँ अमरत्वन आमने वर्दान आ भारत देश मा निया आपो तो चाल शे आमने ख्षणन नू आयूशे पन आपो पन भारत मा जन्म आपो कारण के बारते केवी भूमे छे के ज्यांती कल्याणनी गंगा निरंतर वया करे चे महापुरुशोद्वारा महापुरुशोद्वारा ज्या निरंतर एक आध्यात्मिक उन्नतिनों मार्ग चिंधाया करे चे अने महापुरुशोद्वारा जीवनने केवी रिते सार्थक कर्वू तेनु अद्भुत मार्गदशन प्राप्त थाई छे जीवन तो पशु पंकीने पन मले छे गदेडा कुत्रा बिलाडावने पन मले छे पन मानस्ने जे जीवन मले छे एमा एक सुन्दर अवकाश रहेलो छे एचे विकास नोवकाश मात्र भावतिक विकास नहीं मात्र दुन्यवी विकास नहीं पन दू आध्यात्मिक विकास नो पन एक अवसर मानोव जीवन पासे छे एटले एवु मानों जीवन प्राप्त करवा माटे देवतावपन जंखे छे एवी आपनिया भारतनी भुमी, महरशियोनी चरंडरच थी महान संतोनी चरंडरच थी महान आचार्योनी पदरेणु थी पावन एवी आपनिया धर थी हजारों वर्षो थी आपनिया परंपरा जें अवतरती रही छे कोई के भगवा पेरिया कोई के श्वेत वस्त्रों पेरिया कोई के जटा राखी कोई के मुंडन राख्या निशिखा राखी कोई के धोती धारण करी कोई के लंगोटी अने लुंगी दहरन करी वस्त्रो अलग वेशकेश क्यारेग अलग क्यारेग प्रांत अलग क्यारेग भाशा अलग पन बदानू लक्ष एक हतु ये ज लक्ष हतु समस्त समाजनू हीत करूँ अने इटलेज सद्गुरु ब्रमानन स्वामी बसो वर्ष पलाएक अधुवुद पंक्ती लखी संत परम हीत कारी जगतमा संत जिव कोई परम हीत कारी नथी एम ब्रमानन स्वामे लख्युए मात्र कोई वखान नथी ये मात्र कोई बारोटने भाट्चारन राजा महराजोना गुणगान गाई एवी कोई गुणगा था न थी पने हजारों वर्षोना अनुभवनों एक नवनीत छे अने एमने जे उच्चार्यु एक सनातम सत्य नशाश्वत सत्य छे कि आ जगत मां सव कोई कोईकनों हीत करवा माटे चिंतन तो करता होई छे प्रवृत्ती पन करता होई छे पन परम हीत करे एवा मत्र संत छे अने परम हीत छे एना उपरपन अपना महापुरुषे उन्डु चिंतन करिऊ छे एवा संतोनी परमपरामा के जवने परम हीत माटे समस्त समाजने पोतानु जिवन आपी दिदू छे जे मने समाजनु परम हीत करवा माटे पोतानी एक एक ख़ाण खरची छे एवा ए महान संतोनी परमपरामा आज आपनी सामे अपना सवनी समक्ष आपरुथिव पर विच्रे छे विश्वबंदनी परमपुजय प्रमुख स्वामी महराज परम्पु ये प्रमुक स्वाई महराज नू जीवन एक आदर्श संत विभूती तरीके नू जीवन छे एम केवू बहुत सेलू छे पड़ एमना जीवन नी एक शन पड़ आपने जाते जिवी होई ते बहुत कपरी छे कारण प्रमुक स्वाई महराज भले एक सामान्य जेम बे पगे चालतो मानास होई तेम बे पगे चाले छे कोई बे हाथे काम करतो ये मानास येम बे हाथे काम करे छे માંખે જોણા રો માણા સેમ બે આખે જુઋએ છે બે કાંથી સાંબલેત એમ બે કાંથીત સાંબેચે पान एमनो आत्मा अन एमनो रदै एक उँचाये बिराजे छे के जनेकाने एमना जीवन नी एके क्षान ए सामान्य मानस माटे दिव्याने अद्विती आछे लोको प्रमुक स्वामी महराज ना गुणगान गाईशे प्रमुक स्वामी महराद ना चरणों माँ जीवन समर्पीत करवा आवे छे आजे देश विदेश ना हजारो युवानों प्रमुख स्वामी महराज पाचल पोतानों जीवन नियो चावर करवा माटे दोड़ी आवे छे प्रमुख स्वामी महराज पाचल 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 पा ओदू समिखवा माटे आज आपणे पुझे ब्रमवीहरीस्वामेने विन्यन्ती करवानी छे परम्पुझे प्रमुक स्वामी महराज साधुतौनु र्हूर्तिमंत स्वरूप छे साधूत भणा, पण साधुतनु मुर्तिमंत स्वरूप शोधूत्य घुरू छे निश्काम, निर्लोब, निर्मान, निस्वाद, निस्ने, आब दा जे सद्धगुणों छे अने महर्शी वेद्व्यास जी श्रिमत भागवतमा जे महान संतना अधभूत लक्षणों वर्णव्या छे जे आज ती 5000 वर्ष पहला वर्णव्या छे ए लक्षणों मात्र पोथी माज पड़ेला छे ए लक्षणों मात्र व्याख्यावो छे ए लक्षणों मात्र वाद ने विवाद नी बाबतों छे ए बधिज प्रशना वलियों ने प्रमुक स्वामी महराज पोताना जीवन दवारा समाप्त करी दी दी छे गराण के प्रमुख स्वामी महराज पोते ए तमाम लक्षणोंनों हालतू चालतू मुर्तिमन्त स्वरूप छे एमनी त्राणू वर्षनी आज जीवन यात्रा लाखो लोकई बोव नजीक थी जोई छे एमने गामडाओं मां गुमता जोया छे लोकई आदिवासियोंना जूपडा मां रेता जोया छे क्या खुल्ला खेतर मां रात वीतावता कोई खेडूतना जूपडा मां रात वीतावता कोई जोया छे एमने सामान्य हरीजन ना जूपडा मा जेने के वागरियों ना जूपडा मा जेने विसन मुकावता जोया छे एमने घरो घर गामडावों मा कादो ने कीचल खुंदी खुंदी ने पद्रामनी करता जोया छे लोको छे जेरे मिनेमनी साते कल्लाको नहीं वर्षो नहीं क्या रेक आखु आइखु पन वितावियू छे वा किटला ही लोको छे बैधानों एकत सूर छे संत परम हितकारी एवा महान संत ना व्यक्तित्वने समझवा माटे आपने इटला माटे एकत्री थेया छे कि आपने सुवे पन आपना जीवन एक उंचा ये लई जवू छे हाँ एक सामान्य मानस्नी जेम जीवी जवू होई तो एतो सरल बाबत छे गधडा कुत्रा विलाडा एम प्राणियो पना प्रुथी पर जीवे छे एम जीवी जवू होई तो कोई वो मटी बाबत न थी पन एक आध्यात्मिक उंचा ये लई जवू होई तो एक आदर्शने बराबर समझवा पड़े एक महान संतना जीवनना आदर्श तरप्ति छे नजर करवी पड़े सद्गुरु निष्कोडान स्वामी एक पंगती मा कहिँ जेने मलवे मान्यू कल्यान रे तेने जोवा घड़ी गड़िये अपन आदुनिक जीवन मा आपने रोज-बरोज गणूबदु जोई एचे आदुनिक जीवनना प्रवाहमा समाचारोथ इमाढडीने गणेक दुनियाव मा आपने डोक्यू करिये चे पण जे मुख्यकरवानों चे ते रही जायी चे संतना जीवन मा डोक्यू संतना रदई मा डोक्यूं आपड़ो विशय चे संत परम हितकारी आ विशय इमातर आजना यूग पुरुतोज एवो उपयोगी नथी अत्वात समसामाईक नथी परंतु युगे युगे आ विशय समसामाईक रहोचे करण के जीवनमा येटली श्वास नी जरूर छे जेटली पाणी अने खोराक नी जरूर छे येटली आध्यात्मिक्ता नी जरूर छे अने आध्यात्मिक्ता संत सवमासी चे छे एटले आ संत परम हितकारी ए विशय ने समझवानी आवशक्ता युगे-युगे रहली छे आपना सवना आहो भाग्या छे क्या संत परम हितकारी ए आजनी आ व्याख्यान मालामा आज दूर दीव से व्याख्यान मालामा आपने पुझे ब्रह्मविहारी स्वामी जेवा समर्तने चिन्पनची लुकता प्राप्त थाया छे पुझे ब्रह्मविहारी स्वामी संस्थानी अनेक विद सेवाओमा योगदा ना पेछे संस्थाना जन्य संपर्क विभागनों सुत्र संबाली रहाए छे पूर्वे आपनेम्नों विशेश परी चही सारी तै मानी सक्या छी पन सव थी विशेश परी चही तो तेमनी आ व्याख्यान श्रेणी छे अने आ व्याख्यान श्रेणी ने मानवा माटे आप सौद की दूर-दूर थी बदारों छो ओ ये जानेने खुब programs cidade थाई छे क्यावी एक उत्तम सामग्री मां आवा उत्तम विचारों मां जीवन नावा उन्नत मुल्यों मां सौने केटली बदी श्रद्धा छे नौरात्री मां रात्रे बार वागे रात्रे एक वागे क्यारेक आखी रात दांडियानों कार्यकरम चाले एमा लोकोंने श्रद्धा होई छे करण केमा मनोरंजन प्राप्त थाई छे समझाई तेवी बाबत छे परन्तु आउँ कोई आध्यात्मीक प्रवचन चालतु होई एमा लोको रात्रे बार बार वागे शुदी खुब एकरा एकागरता पुरोक सामड़े एक घरेकर समाज कित्लों बदो आध्यात्मीक भूख वाड़ों चे जड़ावे छे आप सव चला त्रण दीवस्ती रात्रे साड़ा ग्यार बाग्या सुदी पिन ड्रॉप साइलेंस साथे बेसो चो क्यारेक एम थाई के जाने एक पन व्यक्ति हाजर नथी इतला बदा एक आगर भाव साथे आप सो आख खुब सुन्दरता थी श्रवन करो चो त्यार अन्तर मां एटलो बुदो हर्ष थाई छे क्या आक एटली एक उत्तम बाबत छे लोको मनोरंजना कार्यकर मां आखी रात वितावता होई छे एतो एक सामान्य समझाहिते वी बाबत छे पन अध्यात्मिक ग्नान प्राप्त करवा माटे जीवन मां काईक उत्तम त्रेणा प्राप्त करवा माटे आटली मोडी रात सुदी आटलो मोटो समुदाई सेज पन गोंगाट करयावीना सेज पन हल्चल करयावीना खुब शिश्तपरुक साम्बले छे मनेम लागे छे कि आप भुमिनों प्रताप छे, आप सवना हैया नों प्रताप छे नवा नरोडा दूर दूर नो जे नवो नरोडा एरिया ज़े नवो विक्रसित हियलो एरिया चेक त्या ती सामबलले आब champion आप बदाने जिटला धन्यवाद आप ये तेटला ओछा छे आउ सुन्दर गनान ए मात्र एउगनान नती कि जे माहीती होई कालेज पुझे ब्रह्म विहारी स्वामी ये करूं तूं आज ये गनान छे आपड़ा जीवन ने घड़तर करवा माटेनू गनान छे प्रमुक स्व आपने महानतानी उच्चाये पहुचवानू छे एवाद अगत्यनी छे प्रमुक स्वामी महराज मां आटला भदा सद्गुणों छे एवाद खुब अगत्यनी छे तो एना करता वधार अगत्यनी बात ए छे ए सद्गुणों आपणे आपणामा लेयावाना छे प्रमुक स्वामी महराजे भगवान स्वामी नाराण ने खुब प्रसंद कर्या एक खुब रदैने स्पर्शेते भी बात छे तो एवी स्पर्शेते भी बात एपन होवी जोएक आपने पन भगवान ने वा प्रसंद कर्वा छे अने एवी एक मुमुक्षुता आपना सव मा आपना सव मा देखाये छे अने पुझे ब्रह्मभिहारी स्वामी अगरागरा प्रसंगोंने सरल ताथी लावी ने आपना day to day life मा रोजिन्दा जीवन मा केवी ते आपने आत्मसात करी शक्ये यही ते सुंदर साथी आपने समक्ष प्रस्तुत करे शे विशेश आनन्था शे गईकाले एमने आपने होमवर काप युथू एमना आगलादिव से पुझे अपना आपने होमवर काप युथू एक जण्नी माफी मागी नाव जो मने केता आनन्द थाई शे के किटला बदाये किटला बदानी माफी मागी एक दिवस मा मिच्छामी दुकडम अपनी एक प्रथा बनी गई शे पन काले किटला बदा लोकोई दिल ची मिच्छा मी दुखडम उजवियू अने काले किटला बदा लोकोई ना संबंदों काले मिठा थया एक रात नों उजागरो आखी जिंगी ना उजागरा बंद करावी दे एवो परम्दी उसनों उजागरो किटलाक ने थयो आखी रात किटलाक ने वलवलाट चालियो काले सवारे पेला नी माफी मागी श्त्यारे हिम्मत तो जोई शे अने हिम्मत पूर्वक सवारे केटला के माफी मागी तो आख क्यों एक जीफन गड़तर थेयो प्रमुक स्वाई माराज एक आध्यात्मिक उचाए बिराज ये छे पांण निवेदन ए करू छे कि आजे ब्रम्विहरी स्वाई में आगल थी गढियाल लई लेवी छे बान्या छे यसोर नो एटले केटला वागे आपने छुटी शुए आजनी रात नो कोई निर्धार न थी आजनी रात रड्रियाली एम आपने मानी नागल चाली ये छी अने बीजु निवेदन ए छे के ब्रमविहारी स्वामी ने एक नानुयो निवेदन करियू छे के वचे एक पोज लेवानों छे ऐलेक वचे पोज ले छे एक पोज किटला वागे लेशे कई नकी न थी पने जारे पॉज लेशे त्यार बची एक बहुँज अगत्यनी आजनी पाराणी फलस्रुती रुपे एक प्रहुडुती छे कोई एम नमाने क्या पॉज आवे हो छे इतला हालो उभासिन चालवा मन गिये पन एजारे पॉज लेशे त्यारे एक एवी वस्तुनी सुवास आप सुधी पहुचाडवी छे के जाब कायम इस सुवास ने सुंघ्याज करशो मान्या करशो तो आजे हवे बधु काई ना केता पुझे ब्रह्म विहरी स्वामी ने कही दिये क्या आपनों दोर आगल लंबाओ अनमे पोजनी राज हुए छे पुझे ब्रह्म विहरी स्वामी परमितकारी जगतमाही संत परमितकारी मानसमात्र पोताना हीतनी खेवना करे छे मानसमात्र एक जंखना राखे छे एना जिवनमा क्यारे दुख नावे मानसमात्र सदा एवी एक महत्वा कांक्षा राखे छे एनु कायम बलूज थाए परन्तु आ दुन्यानो क्रम मानसने इच्छा प्रमाणे नथी चालतो आ दुन्या मानसने इच्छा करता खईक अलगरीते चाले छे मानस गम्मेतिकलू इच्छे तेम छता जीवनमा सतत अपेंड डाउन आवे छे जीवन क्यारेक सुखनी अद्वुत सिमावों पन माने छे अने क्यारेक दुखनी गहराई मा कोईक उंडा पाताले जेने हताशा मापन मानस कुजरी जाई छे तो सुखने दुखनी आजे चड ने उतर जे सतत चाल्या करे छे एनी वच्चे कोई एवो मार्ग छे के जेनाद्वारा आपनों सदाई परम हीत थाई हजारो वर्षोती भारत मा आनाव पर चिंतन थत्वाव्यु छे आजे शरत पुर्णी मा छे शरत पुर्णी मानों आवसर छे शरत रूतु चाली रही छे चार दिवस पचित शरत पुनम के त्रण दिवस पचित शरत पुनम छे आकाश मा शरत रूत्तों ना दिवसे वादला न होए एम आपना आजार योक्ये छे आज आकाश मा वादला पड़ न थी शरद्रतुनु आकाश हम्मेशा निरब्र होईचे अब्र विनानु वादला विनानु होईचे अने शरद्रतु हम्मेशा शीतल होईचे पन आजनी शरद्रतु शीतल न थी वारे वारे परसेवलु छो पड़ेचे वारे वारे पंखानी नी एसी नी अपेक्षा रहे छे आपनी हजारो पेडियो ये शरतपुनमे शितलता अनु भव्यती पड़ आजे शितलता नती तो अपन डाउन वच्चे आप प्राकृतिक फेरफारो वच्चे आने जीवन पोते पन एक प्रकृतिनो भाग छे एमा पन स कम्मे पर प्राकृते से थे लेते उनु और भाग ये ने वच्ची आपनी आजु बाजू जे मानसों गुठवागेला जे कैरेकीन आपने परीवार कहीं एक झींक मीत्रों कृ तो करेश्यू इच्यर पाल जेक मानधी आजु गुठवायाव लोको थे ये बदाम हो हसे प्र अने आ आजुबाजुना मानस्वनी बन प्रक्रुती शक्य बने तेम नथी। एवा समय एवो कोई इलाज छे कि जे आपने आ तमाम परिशिते वच्चे सदाई शीतलतानो अनुभव करावे, सदाई शांतीनो अनुभव करावे, सदाई आनन्दनी अनुभूती करावे। एजमानाम एजी नोता, पण आजना मानस करता एलोकोंना है ये टाड़क खुब हती। एजमानाम पंखा नोता, पण एलोकोंनो जीवन खुब कमफोटेबल हतु। ए मार्ग ने पुनह उखेडवानी जरूर छे, ए मार्ग ने पुनह बार लियावानी जरूर छे। अने नामा टेज, अब आध्यात्मिक कार्यक्रम हो छे, ए मार्गे लई जाए कौण। ए मार्ग छे, ए मार्ग समझावे कौण। ए मार्ग सुधी पहुचाए छे, तेम खातरी करावे कौण। ए मार्ग आपने पन, आपना जीवन में अपना विशक्ये छे, तेम ए वाद परमहित् कारी जगत तमाही संत परमहित् कारी। अने ब्रह्मानन स्वामी पोत हम आ पद चरम सिमाय हेँ लैजेनेम समझावें छे, आ संत उखनी एक अध्बूत सीमानो अनुभव कराव्ये , कारण ए संत पोतते सुखमा राजे छे। के यह संत पर मुग्णोन है था he said 500 scales अधने प्रके समय का संत जर्गेर्गा संत पलेवओ व्याख्याभुअ और के श सब्सकी जर्गी है सफ्सेल सब्हसका य। आदेए अति मतल्राम्की हली ट क्रस्तुव ए महर्शी व्यास ने वालमी की थी लई ने आधुनिक युग ना अनेक संतों न ए चेहराओ माथी एक संतनी पसंदगी करीने एना जीवन उपर आपड़े बदार आगडवधी रहाची पुझ अब ब्रामा विหारी स्वामी इवास संत छेह महान संत नो खूब नजीक थी परीचे पराप्त करीरह। पुझे ब्रम्य विहारी स्वामी गईकाले कही हुँ तो गहुं प्रमुक स्वामी महराज उपर आजे वाद करीश मारे एक वाद खास आजे उमेर वीजुए यह में गईकाले यह परीचे सुन्दर ताथी अपायो छे पड़ एक वाद यह में उमेर वीजुए कि यह परम्य पुझे प्रमुक स्वामी महराज नी जे कई वाद करी रहाचे ए कोई मानस पुराण नी पोथियो खोले अने जुना जुना द्रस्टान तो आपनी समक्ष वरणवे एवी कोई वाद न थी कोई मानस ए जुनी जुनी बापदादाओं ना परदाओं ना ददाओं नी कोई कहेली बातो आज कोई समलावे एवी कोई वाद न थी परण आज ये वाद आवशे ए प्रत्यक्ष नजरे दिठेली जाते अनू भवेली अन्युक्ति-इदा मैं हुआ ऐह क्यों।